बच्चों आज हम क्लास 7 एंग्लिश में लेसन 2 आपकेस्ट आफ चपल्स के से सेस्ट करेंगी वर्किंग विद्धा टैक्स्ट पीज नमबर है बच्चों प्रॉंट इना है आप सब बच्चे अपनी बॉक्स निकार लीजिए है यहां पर बच्चों से ने से किसे कुप्रिय और टाइंग करता है लज प्रेंग वाल इंग वालें वालि बजह रहे से तूं किस से कपल करता है एक ट्रेन जो पट्रे से उतर रही है और विप्रित दिशा में जा रही है इसके लिए एक सेंटेंस आयता है बच्छों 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 इसमें यहां फिलब करना है बच्छों ग्राइब भाइन चुपने की बिलीची लिए चिली की ट्रे के निची चुपने कोशिश कर रही थी तो क्या हुआ था उसमें फिलन निची आपने अपने उपर गिल्दा ग्रा लेती अफ्य चिली स्वाज़ाख जाएगा यहां पर बच्छों कौन होनी है जो ओवर हुआ है ठीक है तर्ड है जा टीचर प्रेट प्रेट अपने वॉयलेंट पे और लाली और लाली नहीं कहा रहा था उनका वैसा अनुसरण कह रहा था लेकिन वह पाग्याद नहीं ही थी कि इसके लिए फिलिन दडर्में किया गया हूं अंगा यहां से बढ़ी जी नेक्स्ट है फोर्ट व्लिन डब्लेंग्स दवें कर देर हैं दाट लेडिमडी ऑफ प्राइगर ने कहा दाकर भी इस गया बेंक्स और उनकी दयाओ हॉन्स इस घर की है बहुत दयालू है और उनकी कि दया पर मैंने अपने आपको पितले एक अफ़ते से जीवी तरखा हुआ है तो अमने से लिखेंगे के से यहां पर देखिए help him to keep his soul and body together by feeding him for a whole day ठीक है बच्चों या क्या यह जो अपना फिरिंदर गासर आ रहा हूं या आपको अपनी अपनी बढ़ना है ठीक है ना नेक्स प्रिंदर बैंस बच्चों आफ्टर दा लेशन वस पोवर दा म्यूजिक टीचर आउस लाली इफ आफ्टर दा लेजा वर जब पार्ट हताम हो चुपाता आप मुजिक मस्टर निगर जाए ते जा रहे थे जा म्यूजिक के अब हम खुशे नमबर टू पर चलते हैं डेस्काइब दा म्यूजिक मास्टर एस सीन फॉंदर करें दा म्यूजिक मास्टर म्यूजिक के अध्यापा का एस सीन फॉंदर जैसे वेरा खड़्टी से दिख रहाता है ऐसा हमार को बढ़न करना है यह को बता बच्चों यह बढ पर लाली को बढ़ना सिखा रहे हैं तब अब पास इनका वर्णन आया था कि म्यूजिक मास्टर कैसे तिक्टे हैं बहुत पतले दोबले थे गंजे हो गए ते खाफी और उन पर उनके माते पर बल आ रहे थे जो कान के साइड में भी थे थोड़े हुआ ठीक है उन्होंने एक सोने की चैन अपने लदरली लैक में पैंट रखी थी और एक हाथ में रिंटी जिससे वह बजा रहे थी और साथ ही उन्होंने अपना पतला सा पैल भार की अपनी बेश्टी यानि दोती में से भार की और निकाल रखा था और उससे वह बजा पर ताल मिलाने की When seen from the window, Music Master was sitting in front of Liz with his back to the window, Mridu saw the pony figure of Master Jis, he had mostly a bald hat with a fringe of oiled black hair falling around his ears and old fashioned tufts, he had a gold chain around his leather thing and a diamond ring in his hand. तॉपल को निश्कर्श निकानने के लिए कि तबैगर है नो मनी भीखाने के पास बिल्कुल भी पैसे नहीं है तुम बाय चपल, चपल खरीदने के लिए ऐसा क्यों सोचाता मिदुने, ऐसा इसले सोचाता क्यों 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 उसने विकारी ने अपने चलेवे पैर दिखाये थे और उनसे दया करी थी कि वह थोड़ी दे नीम के निते ही विशांग करना जाता है, तो मिदुन का दबा था कि विकारी के बाद चपल खरीदने के लिए वैसे वारास का अंसर हो अब है थी का सब्सक्राइब कर देशाया उसका पंसन दर्शाने करें क्या कराए उसने यह रजायत दी इसे मीना और रवी को कि हम घर से कोई पुरानी चपल हो तो वह हम इस विकारी को देशकत कुछले वैसे वारास के अंसर बाद वैसेड जमें टी इस विए को तर रॉास न परेन फेले बा जाड फेल, और दी जायर दिए सिए वारि कौर तर्ने लिए को सरा इंधर थार्ण मौशा तो आपतuju सिए खर्ण कर बाद उ न तो यह मारा आसेट पुराने ४्राद न तो पर लगना है कि बढ़ पर पर बढ़ते हैं कि अधियर चिर्डरें शी बिगें तो बच्ची शी बीगें वश्रूबी एंड और फिर देखा खुष लोड गई और थी अनिवन लगीं अरांड वरेंडा वरेंडा या अगें तो बोर्ण है उसमें किसी को वहां पर तांका जाकी करते में देखा है अब कुछन नमबर वन आता है जो में वह तो बच्चों ने तो कई चपले ने चुपा दिख मास्टर जी को तंग करने के लिए तो इसको आंसर हो जाएगा रुक्मनी रियली वांटेट तो आस्ट एड़ इस अपना सवाल बंदा अपना सवाल ने क्यों बंदा उसने अपना सवाल इसे बंदा था क्योंकि बच्चे विचे चलों से शान्त बैठे थे जबकि घर में होगों सारा बच्चे क्या होते हैं बाव कर आते हैं लेकिन चुप चाप बैठे हुए थी तो इसका अंसर क्या आएगा शी चेंग्ज हर कोशन बिकॉस पर नाइस दें रखी हैं इस लिए उसने उतना प्रशन बन लाता था यह मारा अंसर हो जाएगा बाट करी कुशन फोर में वाट हुआ हुआ है उसे लगा कि कोई वरांडा में ताका जागी करते हुए आया और मास्टर जी की चुपने चुरा कर लए गया कि शी थॉट्ट डैट समवन वस लर्किंग इन दा वरेंडा एंड स्टोरें दा चंपल्स यह हमारे इन तीनों की आंसर हो जाएगे ठीक है अब हुआ कर सकते हैं आँा डिकमार धिया आनता चकुंपल्स म्त चाहिए उम्हें म्युजिक व्लें ठीक कई चाल चुपल्स मुच्ट जो हेगे गए ज Psalmla बहुत अच्छी थी उसकी उस लिए बहुत पुरानी तो की यहा। इसलिए वे टीचर खुश नहीं था ठीक है यह मारा आंसर नमर फाइब होगा तो अमारा आंसर नमर फाइब हो जाएगा दा मुजिक कॉशिन में साइब आजाएगा दा मुजिक टीचर टाइब नॉट तो लुक हैपी लुए वेंट मेरा इसलिए वाइब आडवाइब लुए निविट है इसलिए वह निकेओं विए वह रहता इंस तरी इतनी जंदी में तुली महां से चले जाने की इतनी जंदी वह थे वैश्ते थी प्योंकि और बेगर यह जानता था कि ये बच्चों ने चंपपल्स मुझे दी हैं बीना कि पहर इस ते जुब में कैसे चलेगा, जैस होसते हुए बेगर जो था रोजगली से वैने शोगया, यानि कया प्रोपड़ा, तो यह हमारा आपना सी सुझाएगा, बेगर बेगर वस इंचारे तुली कोशनिसा जाएगा, आपना सी सुझाएगा, फिछ नोषी जैस होस्एगा, आपना सी सुझाएगा, अब हम सुझाएगा जाएगा प्रोपड़ा, तो यह हमड़ा सोजग लिए बाच्वार में एक पासा, लिए पूर्यंक कामदगा पर लाप बाच्वान मेहरा जाएगा, पड़ते भी विट मृदू और मीना के साथ इसन क्यों जाते भी रुक मनी बिगें टू लाव रुक मनी जो थी वो शुरू होगी लाव भसना वोट मेट हर लाव इस बात ने उसे हसने पर मजबूर किया रुक मनी को इस बात पर हसी आ रहे थी कि जब शाम को रुप मामा घर आएंगे और चप्पल रुणेंगे तो उनको चप्पले नहीं मिलेंगे क्यों रुणेंगे विकिन गोपो माँ शाम को जब भी जल्दी ऑफिस साथ से घर आते हैं तो यह जल्दी से शूज को उतार कर एदर दर खेल देते हैं और वे अपनी कमफर्ड के लिए स्लिपर्स म कर देता हूं कर आएंगे अपनी कर देता हूं कर आएंगे शाम कर देता हूं अब हम चलते हैं वर्किंग विद दा लेंगे इसमें हैं रिट दा फॉलिंग सेंटेंस यहां पे उस सेंटेंस दिये में बढ़ रहा हूं यह हमार पस त्री सेंटेंस हैं इसमें हमार पस इफ का यूस हुआ है यहां पे जो इफ है वो इफ लॉस को दरशाता है यहनि इसी कारण को बताता है यदि ऐसा हुआ था तो क्या आप नाराज नहीं होते हैं जैसे को सी है यदि मेरी चपने फेट होती और नौ सद्य देता तो आप नहीं आप उसके लिए तिंटा नहीं कुर्सा नहीं करती माइन नहीं करती अब नीचे देखिए इफ जो दो सेंटेंस को अमार को कंडिशन क क्यान के साथ मामन करना होता हैं तो हम एक है क्लाशका यूज करते हैं अब नीचे निचे यू .. ये समय का पकड़ होगे चलोगे तो तुम बस पकड़ लूगी तो आपके लिए रिखावा यहां पर बी है, don't spit on the road, you will be fine, शड़क पे मत रुखो, तुमारे पर fine किया जा सकता है, if you spit on the road, यदि तुम शड़क पे थुखोगे, तो तुमारे पर fine किया जा सकता है, if you spit on the road, you will be fine, यह मारे दो sentences दे रखें हैं, अब हमें करना क्या है, यहाँ पर नीचे five sentences दे रखें, इन्हें if clause की use से combine करना है, sentence number one है मारपास, don't tire yourself now, तुम अपने आपको भी ठखाव मत, you won't be able to work in the evening, तुम शाम को काम नहीं कर पाऊगे, तो अब हम इसे combine कैसे कर सकते हैं, if clause की use से, if you tire yourself now, यहाँ तुम अपने आपको भी ठखाव होगे, you won't be able to work in the evening, तुम evening में काम नहीं कर पाऊगे, second है, study regularly, you will do well in the examination, तो इसका, if you study regularly, यहाँ तुम परदाना पढ़ोगे, you will do well in the examination, ठेके, work hard, यहाँ मैनत करो, you will pass the examination in the first division, आप examination pass कर जाएंगे, first division के साथ, तो हम इसे लिखेंगे, if you work hard, यहाँ तुम preparation करोगे, you will pass the examination in the first division, be polite to people, लोगों के प्रतीव विनमर रहो, वे भी तुम से विनमर रहेंगे, तो हम इसे if clause से कैसे combine करेंगे, if you will be polite to people, they will also be polite to you, last, don't tease the dog, it will bite you, if you tease the dog, it will bite you, यह हमारे five sentences से, इनको हमने five sentences को, if clause की use से combine करा है, ठीक है बच्चों, अब आपको करना क्या रहा है, question number one है, यहाँ से उतारेंगे, rewrite each of the following pairs से, ठीक है, यह question उतारेंगे, पिर यह sentence उतारते जाएंगे, one, one से five तक, और उनकी combine करके यह आप लिखते जाएंगे, तो से पहले sentence उतारना है, उसके बाद उन्हें combine करके लिखना है, यह five sentences होगर, वीडियो पाउस कर लिजे, एंड लिख लिजे, बज्चों, अब हम question number two पर चलते हैं, fill in the blanks in the following paragraph, नीजे paragraph दिया गया है, उसमें fill in the blanks complete करने हैं, तोडे इस संडे, आज संडे है, I am wondering whether I should stay at home or go out, I am wondering मैं विचार कर रहा हूँ, whether क्या I should stay at home, मैं बर पे रुखूँ और go out, या फिर बाहर जाऊँ, if यदि I खर स्थान out, यदि मैं बाहर जाता हैं, यानि क्या एगा I go out, ठीके, आगे बढ़ते हैं, मैं घर का संडे का लंग्स खालिस्तान कर दूँगा, यानि मिस कर दूँगा, I shall miss, बरिए, फिलब करिए, आपको उपनी बॉक्स में फिलब करना है, if I खर स्थान for lunch, यदि मैं खाने के लिए, स्थी, स्थी का स्थी होएगा, मैंस फिल्म दा बैंस माया स्थी आएगा, आगे बढ़ते हैं, आई खर स्थान दा संडे फिल्म, मैं मिस कर दूँगा, अरशना ठेटर पे संडे की मूवी, आई मिस यहनि, आई विल मिस, विल मिस आएगा आपके, तो खुलब करिए यहां के, आगे बढ़ते हैं बच्छों, मैं विचार करता हूँ, मैं भाहर जाओंगा, और फिल्म और पिच्चर देखूंगा, उनली तो अवाइट इसको टालने के लिए, बहुत ज़्यदा मोटा होने को टालने के लिए, ठीक है, कुमारे फोर फिलिंसर फ्रेंस हैं, उसमें आप फिलप करने जे मुक्स में, गो, जल्मिस, स्टे, विल्मिस, ठीक है, बच्छों, अब हम कॉशन नॉम्बर 3, पेज नॉम्बर 31 पे, complete each sentence below by appropriately using any one of the following, complete करना है, each other sentence निचे दिएकर हर वाके को by appropriately using जही तरिके से इस्तिमाल करके any one of the following, किसी एक का नीचे दिए गए तो 3 हमार पास फ्रेजे हैं, इसमें से किसी एक का यूज़ करके हमार को जो बिलिंदम लैंग से 6, इन्हें खिला करना है, if you want to, यदी तुम चाहो तो, second phrase है हमार पास, if you don't want to, यदी तुम नहीं चाहो तो, यह हमार पास तुम चाहो वहतो, यह हमार पास 3 फ्रेजेस ते तीमों का मैंने एक्सिन कर दिया है, first है, don't go to the theater, theater मत जाओ, if you don't want to, यदी तुम नहीं चाहते हो, तो first मार पास आएगा, if you don't want to, fill up कर लेजे उपर से देखके, fill up कर लेजे, if you don't want to, second हमार पास, he'll post your letter, वह तुमारा letter पोस्ट कर देगा, अगर तुम चाहो वह करें ऐसा, तो इसके लिए कि आए third phrase, if you want him to, second में फ्रेजे, third हमार पास, please use my pen, क्रिपा करके मेरा pen इसमाल कर सकते हैं, if you want to, यदी आप चाहते हैं तो, third में क्या आएगा, if you want to fill up करिए, next four number का fill in the blanks है हमारा, he'll lend you his umbrella, वह आपको अपना चत्री उधार देजेगा, land, उधार देजेगा, if यदी तुम चाहो वह ऐसा करें तो, इसके लिए क्या आएगा है, if you want him to, fifth है बच्चों, my neighbor Ramiz will take you to the doctor, to the doctor, doctor के पास, यदी तुम चाहो कि वह ऐसा करें तो, यदी तुम चाहो तो, इसके दोनों आ सकते हैं, first one if you want to, or if you want him to, ज्यादा better किया है, if you want him to, next, last fill in the blanks मार पास बच्चों, don't eat it, इसे मत खाओ, यदी तुम नहीं खाना चाहते हो तो, if you don't want to, यदी तुम नहीं चाहते हो तो, fill up कर एगे, ठीक है बच्चों, यह हमारे six fill in the blanks होए, अगर किसी कोई शूट गया और इस अप्लाइस fill up करने से, यहाँ पर लिखे वे हैं, आप इसे fill up कर सकते हैं, अब आपको homebook में क्यों करना है, मैंने आपको working with the test समझा दिया तो कैसे करना है, then working with the language में question number one, दालके वो five sentences लिखकर, इसकी five sentences को if clause से combine करना है, then question number two and question number three, मैंने आपको books में fill up करवाए हैं बच्चों, तो आपको यह तुनों questions जो है, books से करने हैं, भीजे बच्चों, आज की हमारे English class यहीं finish होती है, कि अन्याजे गए बच्चों, एक रालके लिए,